7 फ्लाइट्स में बम की धमकी, 6 ने भारत से उड़ान भरी, Delhi Chicago plane Canada diverted. इसके अलावा एक फ्लाइट की जयपुर में इमरजेंसी लैंडिंग हुई है। तो ये बहुत चिंताजनक भी है क्योंकि हाल के दिनों में आपने देखा कि, और ये बीते कुछ दिनों की हम बात कर रहे हैं, बीते 2 दिन की बात करें तो 7 विमानों में ऐसी धमकी मिली है। और ये चिंता की बात है कि आखिरकार इसके पीछे कौन वो लोग हैं, क्योंकि आप समझिए ये राहत की बात है कि अभी तक कुछ मिला नहीं है, लेकिन इसके उलट जो यात्री सफ़र कर रहा है, अब सोचिए किसी को इमरजेंसी है, किसी को कहीं जाना है, वहाँ पर उसकी मीटिंग्स होगी, वहाँ पर बाकी के काम होंगे, और एकदम से पता चलता है कि जिस विमान में वो मौजूद है उसको बम से उड़ाने की धमकी मिली। वापस से उस विमान को लैंड कराया जाता है जहाँ से इस विमान ने उड़ान भरी थी। घंटों सिक्योरिटी चेकिंग्स के बाद वापस से इस विमान को वहां पर सिक्योरिटी क्लियरेंस मिलने के बाद ये विमान उड़ान भरता है। ऐसे में जो यात्री हैं उनकी मुश्किलें यहाँ पर लगातार बढ़ती है। खबर यह है कि दिल्ली से शिकागो जा रही एयर इंडिया की फ्लाइट में बम्स की धमकी मिलने के बाद कनाडा के इकालुइट एयरपोर्ट पर डाइवर्ट कर दिया गया। 3 अन्य विमान को भी बीते रोज इसी तरीके से धमकी दी गई। इसके एक दिन पहले 3 फ्लाइट्स को ऐसी ही धमकियां मिली थी। तो ये बड़ी चिंता की बात है और जाहिर है कि इसको लेकर के अब आगे कदम उठाया जाएगा कि कैसे ऐसी घटनाओं पर अंकुश लगाया जा सके, क्योंकि इससे पहले भी कई सार्वजनिक जगहों को लेकर के इस तरीके की धमकी मिल चुकी है।
वही न्यूज़पेपर में भी इस खबर का जिक्र है। 7 विमानों में बम की धमकी, शिकागो जाने वाली फ्लाइट कनाडा डाइवर्ट की गई। ये धमकियां माइक्रो ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म एक्स के जरिए दी गई थी। हालांकि ये धमकियां फर्जी साबित हुई। सोमवार को भी 3 अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों को ऐसे ही फर्जी धमकी के बाद सैकड़ों यात्रियों को परेशानी उठानी पड़ी। मंगलवार को जयपुर से अयोध्या होते हुए बेंगलुरु जाने वाली एयर इंडिया की फ्लाइट, दरभंगा से मुंबई जाने वाली स्पाइस जेट की फ्लाइट, बागडोगरा से बेंगलुरु जा रही आकाशा एयरलाइन की फ्लाइट, दिल्ली से शिकागो जा रही एयर इंडिया की फ्लाइट, सऊदी अरब से दम्माम से लखनऊ आने वाली फ्लाइट, इंडिगो की फ्लाइट ये, अमृतसर से देहरादून होते हुए दिल्ली जाने वाली एयर अलायंस एयर की फ्लाइट, इसके अलावा मदुरई से सिंगापुर जाने वाली एयर इंडिया की फ्लाइट, ये तमाम वो फ्लाइट है जिनको बम से उड़ाने की धमकी मिली। हालांकि जब जांच इसमें की गई तो कोई ऐसी संदिग्ध वस्तु नहीं पाई गई। हालांकि जो शिकागो जा रही थी फ्लाइट, उसको धमकी के बाद कनाडा डाइवर्ट करना पड़ा। इससे कनाडा के दूरस्थ इलाके में एक एयरपोर्ट था, वहां पर इसको उतारना पड़ा। फ्लाइट उड़ाने की धमकी 3 को मुंबई ले गई है पुलिस, ये जानकारी मिली है। नाबालिग सहित उसके पिता जिसने ये पोस्ट किया था उसको मुंबई पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। तीनों को अब मुंबई ले जाया गया है। मुंबई से मस्कट जा रही इंडिगो और मुंबई से न्यूयॉर्क जा रही फ्लाइट को इनके द्वारा उड़ाने की धमकी दी गई थी। वहीं देखिए, विमान की इमरजेंसी लैंडिंग कराई गई। बम की धमकी के बाद इमरजेंसी लैंडिंग हुई है। जयपुर एयरपोर्ट पर विमान की इमरजेंसी लैंडिंग कराई गई। सऊदी अरब से दमाम से लखनऊ जाने वाला ये विमान था जिसका जिक्र अभी हम कर भी रहे थे। सऊदी अरब के दमाम से लखनऊ जाने वाली इंडिगो की फ्लाइट 6E98 ये फ्लाइट थी जिसकी इमरजेंसी लैंडिंग कराई गई। तो कुल मिलाकर लगातार इस तरह की घटनाएं सामने आ रही हैं। और इसके अलावा एक और जानकारी ये है कि मदुरई से जाने वाली एयर इंडिया एक्सप्रेस के एक विमान को भी धमकी मिली थी और बाद में सिंगापुर ने फ्लाइट जेट रवाना इसको लेकर किया था। आपात लैंडिंग इस विमान की कराई गई। आपको बता दें कि ये लड़ाकू विमानों को आबादी वाले इलाकों से दूर रखते हुए चांगी एयरपोर्ट पर ले गए थे।